ब्रजबूशन केस की जाँच लगातार जारी है दिल्ली पुलिस इस पूरे मामले में इंवेस्टिकेशन कर रही है सवाल ये खड़े हो रही है कि आखिरकार ब्रजबूशन की गरफतारी अब तक पुलिस ने क्यों नहीं की है इस पूरे मामले में खिलाडी जो है वो खेल मंतरी से भी मिले, घ्रह मंतरी से भी मिले हैं हमारे साथ इस वक्त एक शक्स महजूद है जो की इंटरनेशनल रेस्लिंग के अंदर रेफरी के तौर पर काम कर चुके हैं और इन्हें दिली पुलिस ने गवा बनाया है इन्होंने छेड़ खानी होते वे देखी है सीधा उनसे बात करेंगे सर पहले अपना नाम और अपना परीचे बता दीजे जगबिर सिंग मेरा नाम है और इंटरनेशनल रेफरी ज़ूम है दोजार साथ से जगबिर जी आपको पुलिस ने गवा बनाया है किस मामले में गवा बनाया गया है क्या देखा है आपने किसी के साथ गलत होते हुए पूरी जानकारी दीजे भई अभी बीस कारिक को बीस मई को पहले एक सम्मन आया था लेकिन बीस मई को मुझे एक मेसिज फोन के दोवारा मिला के आप कहां पर हो मैंने बताया मैं पटियाडा मूँ कि ठीक है जर आपके पास हमारी टीम आ रही है और आपसे कुछ जानकारी चाहती है मुझे यह नहीं बताया गया किस बारे में जानकारी चाहती है कि आपका जो कुछती से इतने लंबे समय से जुड़े हुए है आपका एक ब्यान चाहिए हमें ठीक है भई आ जाओ तो उन्होंने आके जाके एक फोटो मुझे दिखाया कि आप इसके बारे में क्या बता सकते हैं वापर क्या हुआ था तो मैंने बता दिया कि 25 मार्च 2022 को सीनियर एसिया चेंपिंशिप की ट्रायल हुई थी उसमें ट्रायल खतम होने के बाद एक फोटो सेशन होता है हमारा जिसमें प्रेजिडेंट और वा जो आई वे महमान होते हैं और सभी पहलवान जो खिलाड़ी उस दिन चुने जाते हैं वो और ऑफिसल टीम वो खड़े होगे फोटो किछ बाती है तो उस फोटो में एक ऐसी घटना घटी थी कि जो एक बड़े वो जन की खिलाड़ी थी वो प्रेजिडेंट और उसके बीच में खड़ी थी जो मारा चीब कोच था उनके बीच में खड़ी थी वहां से वो चटपटा करके कुछ बोलते हुए वहां से हटी और हाथ पैर जो हमने जान लड़की को नहीं चूना चाहिए उस लड़की को वहां से चुआ हमने उसको देखा तो वहां से वो हटके और दूसरे स्थान पर जाके बैठी थी यह घटना 25 मार्च 2022 को लखनों में आप वहीं मौजूद थे आपने अपनी आखों से देखा कि ब्रजभूशन ने एक खिलाडी को गलत तरीके से चुआ है और उसे तंग किया है क्या देखा पूरा एक बार हमें समझा सकते हैं कौन सा मैच सा क्या था जब ये गटना होई यह सीनियर ऐसिया चेंपिंशिप जो ओलंब तूर मंगोलिया में होनी थी उसकी ट्रायल थी वो ट्रायल खतम होने के बाद एक फोटो सेशन था उसमें फोटो सेशन जब ट्रायल खतम हो जाते हैं तो जो बच्चे उस दिन सेलेक्ट होते हैं वो प्रेजिडेंट चीप कोच और जो कोई महमान आये हुए थे वो सब मिलके फोटो किछवाते हैं ये हो जाए कि बैयाज टीम का सेलेक्शन हुआ है उसमें जो टेकनिकल ओफिशल होते हैं उनको भी सामिल कर लि दी है क्या लखनाओ का यही इंसिडेंट या फिर आप सालों सो जुड़े हुए हैं रेस्लिंग से और कहां कहां पर आपने इस तरह के इंसिडेंट देखे हैं भाई पुलिस ने तो इतना ही पूछा था अब और कोई और पूछ रहा है तो जो जो एक्सिडेंट मेरे सामने वह भी बता दिये मैंने जैसे ब्रजभूशन के रहादा कब हुआ काहां हुआ कैसे हुआ वो सब गठना है जो हमारे सामने हुई ति मैं बता सकता हूँ कुछ हमें जानकारी आप दे सकते हैं कि इस 2022 वाले इंसिडेंट के अलावा और कहां कहां पर आपने कुछ ऐसा देखा जो की गलत किया ब्रजभूशन ने खिलाडियों के साथ 2013 की ये गठना है थाइलेंड पुकेट में एक जूनियर एस या चेंपेंशिप हुई थी वहां पर प्रेजिएंट गए हुए थे तो वहां पर बच्चों की डिमाड लगा लो या इनका स्वार्त लगा लो अब वो आज गठना ये महसूस हो रही है कि वो बच्चों की डिमाड नहीं थी इनका स्वार्त था इन्होंने कहा कि आज सब बच्चों को सब कॉंट्री जेंटल को इंडियन फूड खिलाएंगे और वो इंडियन फूड के बाहनें जो इनके ये खुद था और इनके साथ ही थे उनने फुल ड्रिंक की और उसके बाद जब डिनर पर डिनर हुआ तो बच्चियों को जान नहीं चोना चाहिए उस तरह की अरकतें उसमें हुई ये फुल नसे में था ये दो हजार तेरा पोकेट थाइलेंड की करना है ये भी इंसिडेंट आपने खुद अपनी आखों से देखा दो हजार तेरा में मैं एजी रेफ ही वहां पर गया हुआ था इस बात की भी जानकारी आपने पुलिस को दी है पुलिस से साजा करें पुलिस ने सरफ इतना ही बताया कि आपने जो आप कई इस बारे में पूछना चाहते हैं तो मैंने उतना ही बताया लखनव का इंसिडेंट आपने बताया इसके अलावा और कहां पर आपने कुछ गलत देखा और गलत वहां ये देख लो के जब दो यजार तो ही मेट से में व्रट में आपना है कि ओ लट्कीयों पर चुह में पर तो इननों हो किछ सेफैज लगेगी उसके सामने खाली लड्कियों की कुह दियांEng nett वो चाए भिर अंडर 17 की हो चाये येसके बीज खाली लड़कियों की कुफियां होंगी यह जो आपने बताया कि मैट कहां पर लगेगा इसने यह प्लाइन किया इसके अलावाद छेडखानी के दो मामले अपने अपने आखों से देखे हैं दो मामले अपने आखों से देखे हैं बाकी जब भी आने जाने का इनका व्यवार का वो तो देखते ही थे बहुत सब्सक्र जो खिलाडी है यह जब भी चलेंगे तो लड़किया इनके दलबल में जरूर होनी चाहिए एक एक्सिडेंट हमने दोजार बाइस में ही सोभिया बुलुगारिया में देख्या वहाँ पर यह ब्यूरो मेंबर का एक चुनाव होता उस चुनाव की फंडिंग करने के लिए गए तो वहाँ पर अमारा सुबह नौ बज़े कलीनिक होता है तो उस होटल में यह रुके हुए थे जबकि जो और देशों के प्रेजिजेंट सेक्टरी जो भी कोई वी आई पी लोग आई वे थे वो दूसरे होटल में थे लेकिन यह नहीं जान पूछके जहां लड़किया रुकी हुई थी जिस होटल में उस होटल में कमरा लिया और सुबह मेंट पर तो कि अब दूर उसमें ना जाकर के बच्चों के लिए जब फाइव स्थार होटल होते हैं तो उनमें बड़े-बड़े होल होते हैं उसी में एक मेंट लगा रखा था तो यह मेंट पर प्रेक्टिस कर वा रहा था तो वहां पर हमारी एक हसी भी होई वहां दूसरे जो और फ्रीज थे हमारे साथ उन्होंने देखा है इंडियन प्रेजिजन गॉल्स फाइट जो खिलाडी लगातार ये कह रहे हैं कि इस मामले में गिरफतारी होनी चाहिए पुलिस अब तक गिरफतार नहीं कर पाई है आप तो सबसे बड़े चश्मदीद हैं आपने तो खुद द झाय का एक वाक्य था उस दिन सरकार के खिलाप बोला था तो सरकार मेरे उपर एक्षन लेने को तयार हो रही है बर्जबुशन को गरफतार करने के बजाए अब ही आप काम कर रहे हैं रेस्लिंग मैं आभी भी मैं काम कर रहा हूँ मैं यू डो डोब्लो का उन को चटेगरी या जो बाकी की छेल विक्टिम्स हैं उन्होंने भी एलिगेशन लगाया है कि दिली वाले घर पर भी और कई जगे उनके साथ छेड़ खानी हुई इन मामलों के बारे में कुछ और जानकारी है आपको देखिए माइनर बच्ची के बारे में जानता मैं कोण बच्ची है और न अपने का वाई दिनी तो जो वाक्य हुआ था वो मैंने बता दिया था लगनों केस के अलावा जो आपने साल दो हजार बारा या तेरा का फुकेट वाला जो आपने बताया इंसिनेंट की कैसे छेड़ खानी हुई इस बारे में भी क्या आप पुलिस को जानकारी देंगे व मैं पूरे देश को जानकारी दे रहा हूं जिन लोगों भी आज मेरे से सवाल पुछा है जो भी सबसे पहले जो इंडिने एक्सप्रेक्स वाले जो पत्रकार बंदुआए था सवाल मेरा ये आप से कि पुलिस कह रही है कि उन्हें ऐसे सबूत नहीं मिल रहे है तो क्या 2022 वाला मामला हो या पुराना हो वहाँ पर CCTV कैमरा फोटोग्राफ या क्या फोन पर भी बात करके परिशान करता था कि लाडियों को क्या ऐसी कुछ चैट्स भी हो सकती है देगे मे चित करने के लिए जगवीर जी हैं जो की इंटरनेशनल रेस्लिंग के अंदर रेफरी के तौर पर काम करते हैं और ये बता रही है कि किस तरीके से दिल्ली पुलिस इनके पास पहुची इन्होंने अपना बयान दर्च कराया कि साल 2022 में लखनव में एक खिलाडी के साथ किस तरीके से गलत हरकत की गई गलत तरीके से उसे चुआ गया यही नहीं साल 2022 तेरा में फुकेट में एक जो खिलाडी है उसके साथ भी छेड़ खानी की गई ये इनका कहना है और वेवार के बारे में भी इस साफ़त और बता रहे हैं कि वेवार जो है वो बहत गलत तरीके का ब्रज भूशन का था और इस पूरे मामले में दिल्ली पुलिस इन से जब भी संपर करेगी ये पुलिस की मदद करने को तैयार है कैमरामेंच चंद्रभान के साथ अभैपराशर इंडिया टीवी दिल्ली